Hello students, welcome to ClassDesk. आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था, सर ट्वेल्थ क्लास के बाद कौन-कौन से सबसे ज्यादा वैल्यूएबल कोर्सेज है जो commerce students के लिए हेल्पफुल है, कौन-कौन सी बेस्ट डिग्रीज है जिसके लिए हमें आगे सोचना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको commerce students के लिए जो बेस्ट कोर्सेज है उसके बारे में आपको एक आइडिया देने वाला हूं, ताकि आप एक बेटर डिसीजन फ्यूचर में ले पाओ। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले आप एक चीज समझो कि जितने भी कोर्सेज होते हैं सारे के सारे कोर्सेज अच्छे होते हैं। ऐसा नहीं होता ये कोर्स बेकार है, ये कोर्स अच्छा है, इस कोर्स से आपका कुछ हो ही नहीं सकता। अगर आप कोई भी कोर्स करते हो जहां पे आपका इंटरेस्ट है और अगर आप अपना 100% एफर्ट वहां पे लगाते हो, आप उस कोर्स की पूरी डिटेल्स को समझते हो, तो आप हर एक करियर में बहुत अच्छा कर सकते हो। हाउएवर, मैं पास्ट ट्रेंड्स को एनालाइज करता हुआ जितने भी भाई हमारे स्टूडेंट्स पुराने सालों में डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में गए हैं उनसे जो मैंने फीडबैक लिया उसके बाद मैं आपको कुछ कोर्सेज बता रहा हूं जो आप टारगेट यहाँ पे कर सकते हो। सबसे पहला होता है आपका बीकॉम ऑनर्स। बीकॉम ऑनर्स सबसे कॉमन है, हर एक कॉमर्स का स्टूडेंट इस कोर्स के बारे में जानता है और इस कोर्स में जाना चाहता है। बीकॉम ऑनर्स में आपको कॉमर्स रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं वो पढ़ाए जाते हैं। बीकॉम ऑनर्स के बाद आप चाहो तो फ्यूचर में एमकॉम कर सकते हो, एमबीए कर सकते हो या फिर जॉब करके अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो। बीकॉम ऑनर्स के काफी सारे कॉलेजेस हैं जो काफी पॉपुलर है, जैसे एसआरसीसी हो गया, लेडी श्रीराम हो गया, हिंदू कॉलेज हो गया, हंसराज हो गया, वेंकी हो गया, आईपी यूनिवर्सिटी में बीकॉम ऑनर्स कराया जाता है। तो ये एक ऑप्शन है जो आप एक्सप्लोर कर सकते हो। नंबर 2 पे हमारे सामने आता है इको ऑनर्स। इको ऑनर्स भी कॉमर्स के स्टूडेंट्स में काफी ज्यादा पॉपुलर है। वो स्टूडेंट्स जिनका जो इंटरेस्ट है वो Economics की तरफ ज्यादा है, जिनका इंटरेस्ट Mathematics में ज्यादा है, क्योंकि इकोनॉमिक ऑनर्स में मैथ्स भी बहुत सारा होता है। तो अगर आपका इंटरेस्ट ऐसा है कि लॉन्ग रन में आप इकोनॉमिक्स बनना चाहते हो, आप एक रिसर्चर बनना चाहते हो, तो आपके लिए कोर्स काफी ज्यादा अच्छा हो सकता है। थर्ड जो इंपॉर्टेंट कोर्स मेरे सामने निकल के आता है वो है बीबीए या फिर बीएमएस। देखो बीबीए और बीएमएस जो कोर्सेज हैं ये मैनेजमेंट के लिए कोर्सेज है। तो आप में से काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो लॉन्ग रन में मैनेजर बनना चाहते हैं, चाहे फाइनेंस मैनेजर हो, मार्केटिंग मैनेजर हो, एचआर मैनेजर हो, ऑपरेशन मैनेजर हो, तो आपके लिए कोर्स काफी ज्यादा यूजफुल हो सकता है, क्योंकि बीबीए का मतलब हो गया bachelor in business administration, BMS का मतलब हो गया बैचलर इन मैनेजमेंट स्टडीज। तो दोनों कोर्सेज मोर और लेस सेम होते हैं। इंडिया में बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो इन कोर्सेज को कराते हैं और इन कोर्सेज के बाद आप अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो, आप मैनेजमेंट की जॉब्स कर सकते हो। इसके साथ ही आप चाहो तो अपना फ्यूचर में एमबीए कर सकते हो, आप काफी ज्यादा कॉर्पोरेट जॉब्स में जा सकते हो एंड काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज आपकी यहाँ पे निकल के आती है। बीएमएस के काफी सारे टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे Shaheed Sukhdev college of Business Studies हो गया, इसके बाद अगर आप देखोगे क्राइस्ट यूनिवर्सिटी हो गया, सिम्बायोसिस हो गया, नरसी मोनजी हो गया, आईपी यूनिवर्सिटी हो गया, सेंट जेवियर्स हो गया, जहां पे बीबीए और बीएमएस टॉप क्लास का होता है। इसके बाद अगर मैं फोर्थ ऑप्शन की बात करूं तो काफी सारे कॉमर्स के स्टूडेंट्स लॉ में भी अपना करियर बनाते हैं, वो एलएलबी करना चाहते हैं। अगर आपका इंटरेस्ट लॉ की साइड में है तो लॉ में भी डिफरेंट सारी वैरायटीज होती हैं। आप लीगल एडवाइजर बन सकते हो, आप कॉर्पोरेट में जा सकते हो, आप प्रैक्टिस कर सकते हो, उसके बाद आप हायर जुडिशरी में जा सकते हो। तो काफी सारी अपॉर्चुनिटीज है, लेकिन लॉ में पढ़ना बहुत पड़ता है, काफी सारे आर्टिकल्स होते हैं, काफी सारे कोर्ट्स होते हैं, काफी सारे अमेंडमेंट्स होते हैं, हर चीज के बारे में आपको अपडेटेड रहना है। तो अगर आपको कॉन्टिन्यूस अपडेटेड रहने में इंटरेस्ट रहता है, आपको लॉ रिलेटेड चीजें पढ़ने में इंटरेस्ट आता है, तो आप एलएलबी में जा सकते हैं। ये भी एक पॉपुलर कोर्स है कॉमर्स के स्टूडेंट्स में। अगर मैं फिफ्थ नंबर पे बात करूं तो एक कोर्स जो बहुत ज्यादा पॉपुलर हो रहा है लास्ट फ्यू इयर्स में वो है IPM, integrated programme in management. अब होता क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्लास 11 12 से ही ये श्योर होता है कि हमें तो लॉन्ग रन में एमबीए करना है, और एमबीए के लिए इंडिया के जो टॉप इंस्टीट्यूट्स है वो है आईआईएम्स। तो आईआईएम्स ने सोचा अगर यार बच्चे को एमबीए ही करना है तो क्यों ना ट्वेल्थ के बाद से ही उसको तैयार किया जाए। तो इसीलिए उन्होंने कोर्स निकाला फाइव ईयर का, जो है इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट, जिसमें आपका ग्रेजुएशन प्लस एमबीए दोनों हो जाता है। इस समय काफी सारे आईआईएम से जो ये कोर्स कराते हैं, जिसमें से आपके टॉप आईआईएम्स हो गए आईआईएम इंदौर, आईआईएम रोहतक, जहां पे आप टारगेट कर सकते हो। एंड मैनेजमेंट में आफ्टर ट्वेल्थ ही अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो। पांच साल में आपकी पढ़ाई भी पूरी हो जाएगी, जिसमें ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट हो जाएगा, जिसके बाद आप अपनी जॉब करो, एंटरप्रेन्योरशिप करो, अपना बिजनेस करो, हर एक चीज के आपके डोर्स ओपन हो जाते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट ऑप्शन एक commerce student के सामने बहुत पॉपुलर होता है, वो है सीए का कोर्स। तो अगर आपका इंटरेस्ट अकाउंटिंग में है, आपका इंटरेस्ट नंबर्स में है, आपको लॉन्ग रन में ऑडिटिंग में जाना है, आपको कंप्लायंसेस में जाना है, तो आप सीए का कोर्स कर सकते हो, जो है चार्टेड अकाउंटेंट। सीए का जो कोर्स होता है वो आपको कराता है ICAI, Institute of Chartered Accountants of India. And इसमें भी जो आपका प्रोसेस होता है वो आपका पहले फाउंडेशन होता है, फिर आप अपने आईपीसीसी लेवल को क्लियर करते हो, फिर आपकी आर्टिकलशिप होती है, फिर आपका फाइनल होता है। और सीएस की भाई बहुत ही एक रेप्यूटेड करियर ऑप्शन है। आप लॉन्ग रन में चाहो तो सेल्फ प्रैक्टिस भी कर सकते हो, आप बड़ी-बड़ी ऑडिटिंग फर्म्स में जा सकते हो जो big four of the world बोली जाती है, जो आपके अर्न्स्ट एंड यंग हो गया, पीडब्ल्यूसी हो गया, डेलॉइट हो गया, केपीएमजी हो गया। आप फाइनेंस कंपनीज में जॉब कर सकते हो, आप टैक्सेशन कंपनीज में जॉब कर सकते हो। तो काफी अच्छी करियर अपॉर्चुनिटी यहाँ पे है। हाउएवर थोड़ा सा डिफिकल्ट कोर्स है, मेहनत करनी पड़ती है, तो अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो, आपका Accountancy में कोर इंटरेस्ट है, तो ये कोर्स आपके लिए अप्रोप्रिएट हो सकता है। उसके बाद हमारे सामने एक और पॉपुलर कोर्स है जो है सीएस का कोर्स। सीएस का मतलब होता है कंपनी सेक्रेटरी। ये कोर्स आपको कराता है institute of company secretaries of India. ये कोर्स कंपैरेटिवली सीए से इजी है। सीए वाले जो बच्चे होते हैं उनका इंटरेस्ट होता है वो अकाउंटिंग की तरफ होता है, जो सीएस वाले बच्चे उनका इंटरेस्ट मोर और लेस कंप्लायंसेस में होता है, लॉज में होता है। इसीलिए बहुत बार ऐसा भी होता है कि जो सीएस के स्टूडेंट्स हैं वो लॉन्ग रन में एलएलबी भी कर लेते हैं, और ये कॉम्बिनेशन बहुत ही पॉपुलर कॉम्बिनेशन है किसी भी कंपनी में। कंपनी में काफी सारी जॉब्स होती हैं, चाहे आप कंपनी फॉर्मेशन की बात करो, आप टॉप एमएनसीज की बात करो, वहां पे एंटर करके एक कंपनी सेक्रेटरी अपने करियर को स्टार्ट कर सकता है। तो ये मैंने आपको टॉप सेवन एट करियर ऑप्शंस बताए हैं जो सबसे ज्यादा वैल्यूएबल हैं, सबसे ज्यादा जिनका एक ट्रेंड रहा है, बच्चे जहां पे जाना चाहते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे करियर ऑप्शन है, जैसे बहुत सारे बच्चे मास कॉम जर्नलिज्म में जाना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो ट्वेल्थ क्लास का होटल मैनेजमेंट में जाना चाहते हैं, होटल मैनेजमेंट में काफी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हैं, जिसको हम बोल देते हैं कोर्स को बीएलएड का कोर्स। उसके बाद काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो फैशन डिजाइनिंग में जाना चाहते हैं, जिसको हम बोलते थे एनआईएफटी। काफी सारे बच्चे कॉस्ट अकाउंट में जाना चाहते हैं जो आईसीएमए इंस्टीट्यूट कराता है, जिस कोर्स का नाम होता है आईसीएमए। काफी सारे बच्चे एक्चुअरीज में जाना चाहते हैं। अगर आपका इंटरेस्ट कंप्यूटर की साइड में है, कोडिंग की साइड में है, तो आप बीसीए भी कर सकते हो, बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन। उसके अलावा इंग्लिश ऑनर्स का कोर्स हो गया। तो काफी सारे कोर्स अपॉर्चुनिटीज तो है। हाउएवर मैंने आपको वो कोर्सेज बताए हैं जो ज्यादातर स्टूडेंट जाना प्रेफर करते हैं।
ये वाले कोर्सेज इंटरेस्ट बेस्ड कोर्सेज हैं। अगर आपका डीप इंटरेस्ट है, नहीं मुझे तो लॉन्ग रन में आपको एडिटिंग में ही जाना है, आपको न्यूज रिपोर्टर बनना है या फिर आपको कॉलम राइटिंग करनी है या उस तरह के करियर अपॉर्चुनिटीज में आप आगे बढ़ना चाहते हो तो मास कॉम में जा सकते हो। अगर आपको लगता है मुझे सर्विस इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है तो आप होटल मैनेजमेंट जा सकते हो। अगर आपका टीचिंग का कोर इंटरेस्ट है तो आप बीएलएड कर सकते हो। आपको फैशन का बहुत डीप सेंस है, आप जाना चाहते हो उस फील्ड में आगे कैसे करियर बनाना तो आप निफ्ट का पेपर दे सकते हो। तो इस तरह से इंटरेस्ट स्पेसिफिक कोर्सेज है, कॉमन कोर्सेज नहीं है। तो अगर आपका इंटरेस्ट किसी पर्टिकुलर फील्ड में है तो उस फील्ड के भी टॉप इंस्टीट्यूट होते हैं, टॉप एंट्रेंसेस होते हैं, जिसके थ्रू आप बेस्ट कॉलेजेस में एंटर कर सकते हैं। वहां से भी आपको बहुत ही यूजफुल वैल्यूएबल डिग्री मिल जाती है। तो ये मैंने आपको इस वीडियो में एक ब्रॉड ओवरव्यू दिया है जो करियर ऑप्शन है। किसी भी करियर ऑप्शन के बारे में अगर आप बहुत इन डेप्थ में जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट कर देना, मैं आपके लिए उसके ऊपर पूरी रिसर्च करके कौन-कौन से टॉप इंस्टीट्यूट्स है, कॉलेजेस है, उन सबके ऊपर भी आपके लिए वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। Thank you so much and channel को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। So take care, good luck.